हेलो पैरे बच्चो लक्षमर क्लास आपका स्वागत है आज हम चर्चा करने वाले हैं यूपी बॉल्ड टैंथ क्लास चित्रकला की पेपर के बारे में ठीक है तो सबसे पहले हम चर्चा किस पॉइंट पर करेंगे सबसे पहली बात सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि इस कि पेपर में क्या-क्या सामगरी लेकर जाएं पहली चीज ठीक है most important आईए क्योंकि ये बहुत लोगों को नहीं पतागा कर लेकर कर जाते हैं second कि जो important question है कौन कौन से important question है जो कि पेपर में लगादार आते हैं और आने ही है इस साल भी ठीक है important question पर चर्चा करेंगे हम लोग तीसरी बात हम ये सेखेंगे कि रंग कैसे भरे रंग भरना सेखेंगे जो कि कला की जान है जिसको रंग भरना आता है उसको कला आती है ठीक है और तीसरी बात कि हम चित्रों को कैसे बनाएं चित्रों को कैसे बनाएं कहने का मतलब यह है वेटा जसने ये वीडियो पूरी देख ली ना उसके पेपर में सौ में से मान लेजिए चानवा सतावा अठावा है होचकता सो में सो नमर भी आ जो हैं ठीक है अब यह मैं सोच आ रही है साइंस के टीचर हैं और यह कला का पेपर के वारे समझा रहा है और तो बड़ी बात कर रहे ते नमर कैसे आ सकते हैं मैं साइंस का टीचर जरूर हूं लेकिन मेरा जो सब्जेक्ट रहा है ना वह कला ही रहा है कला मैंने विस्यूस्यों किता भी हासली की थी अपने बच्पन टाइम में मुझे बहुत सारे प्रिस्कार्यों मिले थे ठीक है और मेरे कला में भी च्छानवे नंबर हैं टैन्थ क्लास में ठीक है बटा तो देखो यह मिली मिला था मुट्यान लिज्टर कॉली से प्रमाण पत्र तो शक्त में नैंथ क्लास में था प्रमानित किया जाता है कि लक्ष्मड प्रसाथ पत्र सुरीबजनलाल कर्षा नौ वर्क ए ने विद्धा कि कला में लिए बहुत जाता इंटरस्ट था और में लिए प्रतियोक्ता में बहुत जाता नंबर बन पर में रहता था हमें साथ ठीक है तो कुल्म लाकर कि अब देखते हैं हम लोग कि क्या-क्या लिएकर के जाना है कला के फिर पर हैं बीट थोड़ा लंबा होने वाला है बहुत लिए कह साथ जे एक हमां लेऊ सबसे पहली बात उ यह है दो पैंसिल लेईनी हैं है और इन पैंसलों को घर से चील करके कटर से ना उनके उपर कैप लगा करके लेकर के जाए कि तूदे ना अनके जो in जो च्छिला हुआ नुकुनू होता है वो तूटे ना ठीक है कैप काके लिगाने जो तीन पहले पेंगे नहीं आते हैं इनकी कैप को पड़ी हो तो दोनों पर कैप लाकर लेकर जाना है पहली बात ठीक है दूसरी बात एक कटर ले जाएं एक बिलेट भी ले जाएं और एक र के लेकर नहीं जाएं और या उगले बढ़ते हैं ऑधिनो नमबर का बुरुस ले लेएं चलो बहाँ पर जिसम करते हैं पहले देखते हैं एक कैम लिल्ट का प्रकार को भू खरी变Estab bun जो चित्तन मा लोग को लेते हैं हम लोग नहीं मा खी आपको समझा ओड्राइन क्या होती है ठीक का होती है जो यू नमबर का भूस्चा कैसे करेंगे कहा कहां खर Administration और एक नमबर का और दो नमबर का एक और दो नमबर का बुरस भी ले लें यह क्यों हो जैसे कि हमने माली जी कमल का फूल बनाया है तो कमल का फूल और उसको उसकी जो पत्तियां हैं जो कलियां हैं उनको रंगने के लिए हमें एक या दो नमबर की बुरस की आवशकता पड़ बुरस ले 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 इस बुरस की आप सकता क्या पढ़ेगी यह बैक्ग्राउंड को रंग करने के लिए जो बैक्ग्राउंड होता है ना किस पिक्चर का उसको रंग करने के लिए आप सकता पढ़ेगी ठीक है इस पर हम चर्चा करेंगे अभी आपको सारी ची बताई जाएंग है ना उसके बाद में हमारे लिए एक बड़ी प्लेट लेनी है जो कर्रे मिक्स करने वाली होती है और एक पानी की बूतल साथ लेकर जानी है को बार बार पानी बाहर लेने के लिए नहीं जाने देंगे और आपका टेम भी खराब होगा तो एक बूतल में पानी भी साथ लेकर के जाएं ठीक है और अगया दो चोटे चोटे चाए वाले कप ले लेना और जब आप पर घर कर ना तो हुआ होगा दोनों कपो में जो है आप बुरुस को दुल सकते हैं अच्छे से हैं ना और जब बुरुस दुला होगा साफ होगा तभी तो आप पैनट अच्छा कर पाएंगे और दो रुमार ले रहे हैं आपके लिए एक रुमाल किस काम आगा साफ रुमाल लेने ठीक है एक रुमाल आगा जैसे की जो बुरुस होगा ना बुरुस को आप जब दोलेंगे पानी में और उस पर फिर भी थोड़ा बत में लगता है पेंट बरा रह गया है तो उसको साफ करने में ठीक है और दूसरा रुमाल किस का तो लिखे हुए को जो मिटा रहें आप उससे गंदगी हो जाएगी इस इस वखे ही तो अब बात है एक पारडिक सी बेग अपको ते लिले लेए जिसमें सारे चीज बैक mail लेकर के जाएं अब मैं आपको दखाता हूं कि टूब किलर कैसा होंगाए का स्वाइल कैमलकर लिगा में कमल का टो बटा ये ट्यूब कलर है यह ट्यूब कलर अपको ऐसा दिखने में होगा यह ख summ까요our तो यह समय में तो यह मिलता था हुआ सथ रुपAy का मैं गलता होग सब उस थे कर लियु है तो इस आप आपर हने सब्सक्राइब टीक है बटा तो अ शुनिेहें आगे इस स्रीट से होगा देखने में है न और प्यारा लग रहा न यह एसा भी हो सकता है एसा भी हो सकता अबने में और इसा दोनों जोसकता है में समय पास यह वाला था यह बहुत अच्छा है वह जो है रिट भी पढ़े होंगे तो इसमें सो रुपे रेट पढ़े हुए है लेकिन पैसेट रुपय का मिला था हमें ठीक है आप देखना किते का मिलेगा बटा है है ना चलो अगले बढ़ते हैं तो यह कलर रहे है आपके ठीक है अच्छा अब देखते हैं कि मोस्ट इंप्रेंट कोशिन क्य है ठीक है जो पेंसिल से में बराने होते हैं कि बाल्टी होकी बॉल टेबल लैंप जग्या गिलास खुली पुस्तक यह चित्र बना लें आप पांस त्यार कर लें हैं हंड्रेट परशन्ट फसेगा सी में से हंड्रेट परशन्ट एक भी चित्र ज्यादा त्यार नहीं करें आप इसको हंड्रेट परसन्ट मानते हुए चलिए होकी बॉल या बैड बल्ला भी आ सकता है बैड बल्ला ठीक है बैड बॉल बैड बॉल लिखा हुआ हो सकता है ठीक है बटा यह तियार करना है आपको इतने चित्र पिलस यह तियार करना है ठीक है जिसमें से जो आम पत्त बुआना होगा आपको पेंसिल से सेक्ट करने हैं यह होते हैं अगर कद्र रंग भरिए तो आपको रंग भरना आपको ठीक है में लिजय क्रना जाता है मूली पतो सहित बैगन और अनार पती उसे तो हंडेत पिसेंट आम है ठीक है 99 पिसेंट मूली है बाकी सब बाद में ठीक है तो यह वी इंपोर्टेंट है बस जो मैंने बता दी ना 5 5 10 5 5 और बना लेना हैंड्रेट परशेंट आपके सबस्दना पाहर से एक भी पॉइंट नहीं आ सकता ये वीडियो आप देख लिए समझ पर आपका वह नहीं कर दी है पेपर पूरा यह बता दिया पेपर करने वाले बो बताऊंगा भी आपके लिए ठीक है तो आप खेर बात करते हैं खंड कासे तीक है बैटा आपको फूरा आमने खंड कासे स्टार्ट नहीं कि यह बोर होजाते हैं या बड़े बड़े कोशन होते हैं इसलिए भडे पिपर होता है थान समझना, खंड क, ख, और ग, ठीक है, खंड का अनिवार होता है, ये आपको 100% करना ही करना है, खंड ख, और ग, ये अथवा में होते हैं, चाहें ये करो, चाहें ये करो, खंड गा हम लोग नहीं करेंगे, हम लोग खंड का और खा को ही सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले खंड का में आते हैं और खंड का में दो टैब के question होते हैं एक होता है प्राकिर्तिक द्रश्य और दूसरा होता है आलेखन दूसरा कुछ होता है बटा? आलेखन, इन दोनों में से कोई हमें एक बनाना है तो खंड का हमारा solve हो जाएगा तो बटा अब आप देखे लो कि आपको क्या आता है आपको प्राकिर्तिक द्रश्य अच्छे से माना आता है या आपको आलेखन अच्छे से आता है मैं दोनों में इंपोर्टेंट रता देता हूँ ठीक है बटा? अगर आपको प्राकिर्तिक द्रश्य आता है तो भी अच्छी बात है अलेगन आता है तो भी अच्छी बात है तो मैं दोनों में इंपरेंट रहता हूं आप जो चाहूं को देख लिए ना लेकिन प्राकिर्तिक दर्श ठोड़ा कठन पड़ता है बैटा है ना चलो देख लेना भी ओके ध्यान समझेंगे धोटा प्राकिर्तिक दर्श कोश्चन है अपनी ड्राइंग सीट पर 20 सेंटीमीटर गुण 15 सेंटीमीटर का एक आयत बनाईए इसे प्राता कालीन ग्रामीड दरसे चित्रन जर रंगों से तयार कीजिए और निर्म प्रकाठ हमें नमबर मिलेंगे सेंटीमीटर की एक लाइन खेच नहीं है इसको ऐसे मिला देना है इस पात किते रंग होगा इसको इसको इसके होगा अपने पंद्रा अंख किया है जर्काहिन कि एसके प्राता कालीन ग्रामीड दरस का चित्रन जर करना है। गाउं का चित्रेक्ष में एक जोपड़ी होनी चाहिए है ना एक जोपड़ी हो पीन पौदे हो सुरज ओगता हो नदी हो इस सही प्रकार से हम स्योजन करेंगे बहुत नवी चीज़ को मिलाएंगे जिसके उन्हें साथ नंबर और रंग भी भरेंगे उसके पंद्रंग भरने के और जो बनने के बाद जो एक्रेक्षन होगा जो दिखाई देगा बहुत प्रभाफ शाली होगा उसके साथ नंबर तो सब्धार के तो चित्र में बिटे ये ना प्राकृतिक कला में हर साल यह आता है हर साल यह ही आता है प्रेंग सीट पर बीस गुणे 15 संटीमीटर गएक आयद बनाईए और इसमें प्राताकालीन ग्रामीड दरस का चित्रण की जिये तो दोखो बैटा धान से समंझें इस बा है ना तो यहां पर इस टेंसर नहीं नहीं है पर्ट्रह नाव करें देंगे और यहां पर लिखा है ना कि प्राता यहां ग्रामीर दरसक़ चित्रना यह तो यहां प्राता कालीन होता है साइकालीन भी हो सकता है साइग का नी इनसां साम के समय का तो玉श एक बार ध्यान रखने योग है और ठाकालीन हुक्तर में भी सूर्य हुता है और यह 오ता है और यह हुबTr not ni pokateा ऑफ़ चित्र एक ही बने गा ओके छो देखते हैं इसको कर साइकालीन की रूप में आते तो कैसे आता है और यही आता है अन्टेट परशंट हर साल हर साल यही आता है और चित्र यह कैसे बनाना है करना कैसे करना है उसकी जम्यदारी मेरे ऊपर छोड़ दो इस वीडियो के लाश तक मैं आपको ट्रेंड करूंगा गरंटी के इस वात कि ठीक है पूरी साल टरंग नहीं पड़ी कोई बात नहीं मेरे साथ है न आप और जब हम है तो आपको कोई टेंशन लहीं नहीं नहीं ठीक है बस वीडियो लाश तक देखो आपको पतागा कैसे बनाना है उसको तो यह कोशन स्टैप से भी आ सकता है देखो अपनी ड्राइ दरस का चेत्र जरनंगों से त्यार किजिए दो मैंने का संध्या काली ने भी लिख करके आ सकता है और यह भी चीज़ यह चेंज हो सकता है तो यह भी तो चेंज है ठीक है बैटा दो वही सब कुछ लिखा हुए है अब हम देखें कि चित्र चित्र कैसे वह मिलेगा ठीक है बैटा तो चित्र देखो आपको बता आँ दो प्राता कालीन का प्राता कालीन का यह रहा चित्र देखो इसमें कर चीज़ना नहीं है पीर पौदे बनाने हैं घर बनाने हैं और एक सड़क बनानी हैं तो यह तालाब हो गया है और आपके लिए उगता हुआ सुर्ज दिखाना है तो जाओ उसर पीछे पाहर यह भी दिखा सकते हो कि परंदे उरते हुए हैं अब बात यह आती है कि सराहब अच्छा बता रहे हैं ये बनाने अब कैसे करता कैसे भर्य आएंगे यह दो कृटिन बाते हैं यह सोशते होगे न हैं जिए चिंता को करते हो यह वीडियो की सब कु सब्सक्राइब देख लेना मैं डाल दूंगा कि यह जो है प्रताकालीन का दर्श्च कैसे मनाते हैं और यही चित्र जो बना हुआ है यही चित्र एक यूट्यूब चैनल है ट्राइंग 99 ठीक है उन्होंने बनान सिकाया है यह लिखा भी है तो ट्राइंग 99 ऊपर ठीक है कोने पर तो मैं इनका लिंक दे दूँगा आपके लिए आप वहां से आके इसको देख लेना ओके अब अभी हम बताएंगा कैसे करते हैं यह हम आपको बताएंगे अब देखते हैं आले खंड का को सॉल्व करने के लिए आपको एक कोशन प्राक्रतिक द्रेश्च का होगा अगर आप प्राक्रतिक द्रेश्चों में नहीं आ रहा है करने का मन नहीं कर रहा है तो आप इसको छोड़ दीजिए बिलकुल आजाईए आप अले खन पर तुबामें बटा आले खन दिया हुआ बो नहीं आता तो आले खने मैं बता रहा हूं क्या आता है हंड्रेट परशंट कम कमल का फूल पत्तियों सहथ बनाने के लिए आता है हर साल रट्टा माले इस साल भी यह आना है कमल का फूल पत्तियों सहथ ठीक है चाहें ब्रत के अंदर आने के लिए आजाए चाहें बर्क के अंदर आजाए चाहें आयत के अंदर आजाए चाहें तरवज के अंदर प्तियों से थ्यार कर लें और तिस फी उड़ती हुई है ना तो बढ़ को बढ़ना ऐसे लिए सकता बढ़ी का मुझेल साहEr ड़तर बनाई कमल का फूर नहीर आना याना है दो देखते हैं कुछ कोष्चन के रूपर है कैसे आ सकता है बड़ा देखो बटा देखो एक बर्ग की रचना कीजिए ठीक है दो बर्ग भी हो सकता है बरत भी हो सकता है अर्द बरत भी हो सकता है तरबुज भी हो सकता है कुछी के अंदर भी आ सकता है कमल का फूलनाने के लिए ठीक है एक बर्ग की रचना कीजिए जिसक कम अ킨 हैं आप देखेंगे ये कोशिन में एक बर्ग हो सकता है अर्थ हो सकता है मतलब कुछ भी हो सकता है उसके अंदर हमारे रीएए कमल का फूल थियों से ठीक है और किसी कोशन में बहुता है कि तितली भी बनाई यह तितली शाहित भी बहुता है ठीक है तो इसके आप त्याए रखें अच्छे से कोशन में नहीं आए preciso कोशन पहले को वह बर्ग हो या आएथ ऊच्छाया और अर्द अर्द आहां उसमें कमल गुढ़ा हेल पुष्प इस तरह बनाना है कमल या गड़हल का पुष्प इस तरह बनाना है जिससे कि वो बर गया आयत बरत जो भी है वो पूरी तरह भरा हुआ दिखाई दे है ना अब ये समय में ये कोशन आता है कि सब भरा हुआ दिखाई दे क्या मतलब है, बात ये है ना मेटा कि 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 अगर ना कुछ क क खाले जबर बच जाती है, जसे कि मान लेगों इधरा है, कमल का फूल, आपने कमल का फूल बता एप जा तो आपने ये कर दिया, कि तो अच्छा माना जाता है तो यह कोश्चन ऐसे भी लिखा आ सकता है तो को वेटर दूसरी के से 16 cm 2 सोल सेंटी मेटर वियास का मतला है 8 cm तज्छा 16 cm कितना भी सेंटी मेटर वियास के एक विरत में पूर्ण एकाई वाले मौलिक आलंकरिक आलेखन बनाई है उसे किसी भारती एक पुस्प उसकी पत्तियों एवंकलियों से अलंकरित कीजिए है ना अलंकरित का मतलब यह है कि पुस्प पत्तियों से अलंकरित करने मतलब यह होता है कि सजाई सजाई का मदलब यह नहीं कि जैसा 100% घुलाब का फूल होता है भैसा बनाई यह कला का मदलब उता है अच्छा देखना चाहिए आकर्चत ने होना चाहिए थी के इन बातों को देहां रखना है कि कि तो आले खन में तीन जल रंगों का प्रियोग किजिए एवंव रंगों की उत्तम अनुरूपता भी दिखाईये ठीज रंगों का यूज करना हमें जद्रंग यूज नहीं करने इसमें है तो उसम्भागतिन रंग की नोट के मतल्ब अ जब जब 16 सेंटी मीटर के ब्यास बाला ब्रत है तो उसका मतलब यह कि आठेंटी मीटर तरज्जा का हमार लिए भ्रत खेचना है है न और भारती यह पुश्प का मतलब यह है जिसके कमल का पुश्प भी बना सकते हो उसके अंदर आप गुलाब का भी बना ऐसा बनाना चाहिए जिसमें पूरा ब्रत बहरा हुए दिखाई ठीक है और मालिजे कहीं कुछ बहरा हुए नहीं लग रहा है तो उसमें आप कलिया हैं पत्तियां बना करके यह तितली बना करके पूरा बहर दीजिए तो अच्छा लगेगा है ना बुष्ञा बर को बरने के लिए सबसे पहले पूस्ट मना लें गें हम है ना उसके बाद जो भी से षिक्दिस्थान बचएगा हैं जो खाली-खाली सौब को लगेगा उसमें आप कलिया हैं पतियां हैं तित्री बना सकते हैं जिससे कि हमरा पूरा आलेकन बहरा हुआ लगेग ऑर बहुत सुन्दर दखाई देगा वह दो वह लेकुकिल होती है ना मेरे भाई आ ngay या जो बड़े भाई है बहुत अच्छे चत्रकार ठीछ अधर वह ठीक है टॉ चत्रकार है तो उनलकी बीपरठी कुछ कुछ मेरे अंदर है तो ऎसलिए मुझे भी कला में बहुत इंटरस्ट है तो मेरे बहुत अच्छे मार्टेन्थ खालोई तो मैं और उप questão मे तो यही तुम्हें इनकला है है ना लेकिन ठगए होगे वीडियो देखते हैं ना भगने वाले होगे छोड़ चान करके भी भागो मत देखलो कलर कैसे करें आसर तुम्हें किसी नहीं बताओगा बिद्याले में भी देखो कलर कैसे करें देखो माली जी एक आयत में आपके लिए बोला है कि एक आयत में आप कमल का फूल कलियों पत्तियों और बदक सहित बनाईए और सुन्दर जलंगों से भाईए माली जी एक क्वेशन आया हुआ है तो आपको करना क्या है सबसे पहले आप पेंज दो यह कोशन ऐसे भी हो सकता है कि एक ब्रत खीचिए उसमें कमल का फूल पत्तियों और कलियों सहत अलंकरित कीजिए सबसे पहले करने स्टाप नमघर बन चित माने के लिए सबसे बढ़े आप जो मैंने का थे ना आप बड़ा बुरुत लेंगे बड़ा वाला बुरुष बड़ा बुरुत यह चार आठ नम्मर का बुरुत ठीक है तो उससे क्या है आप पीला कर लेंगे और पीला कर लेकर के जो आप पूरे चित्र पे पेंट कर देंगे पीले कर लेकर का ठीक है कैमल का ट्यूप कर लेंगे उसमें तुछासा पानी मिला करके पूरे चित्र पेंट कर देंगे इस टैप से पूरे चित्र पेंट कर देंगे इस टैप से पूरे चित्र पेंट कर दें पत्य को छोड़ा को इसके रहे और फित्टे को ऊपर चलड़ा तूभी को टेंसिंसिल की आली बात नहीं है कि लेकिन अप उल्टा करते हैं आप करते हैं कि बुरसे से पत्ति ना हैं कि कमल को भरेंगे ऐसा नहीं करना अब पीला कलर पूरे में गुमा लीजिए ठीक है उसके बास सुखाई यह थोड़ा सा जब थोड़ा सुख जाता है फिर आप लीजिए अपना गुलाबी कलर है ना वेटा और गुलाबी कलर कैसे बनाएंगे आप तो गुलाबी कलर बनाने के ये घौ-पकश क्या करूव ठेक है बता रहूं कैसे बनाना ओक देखो गुलाबी कलर के लिए आपको के पुलाबी कलर बना बनाया आता है और नहीं आता हो तुमस्ति बताव प्लिभा तुम्ति कलर ने लिए तो बताए हूं तो बीटा देखो आपके पास ये च्यूंप कल तूब कलर देखो यह कलर से आपके पास ठीक है बटा तो देखो आपका काम ना एं लाल लेना लाल कौन सब्सक्राइब लूड़ टीक है लाल कलर प्लस सफेद सफेद रंग लेना है ठीक है पूरा पूरा 50 पर सब्सक्राइब लेना लाल साथ परशेंट लेना सफेच जर्लस परशेंट लेना और हलका सा पीला बहुत हलका सा पीला लेना बहुत नागी औरावर ठीक है एक-डू परशेंट मिला लेना गुलाबी कलरücken इस बहुत सुंदर गुलाबी कलर 근जाए या आपके लिए लाल लाल कलर लेना है पलस सफेद पलस हलका सालखास übrigens भी लाला लेंगे तो आपको बहुत ऑच्छा गोलाबिकिलर प्राप्त नें दूसर संवारा दूनलें जाओ कि पुर्स कि उन्यृश करेंगे तुम फूर दूसरा कप होगा दूवारा दूनले ना बsti तो बिरू-पि जाएного हो जागा आपको रुमाल से पूंच को निकालना है अपना जीरो पॉइंट वाला बुरिस जीरो नंबर वाला बुरिस ठीक है जीरो नंबर वाले बुरिस से आपका काम करेंगे जो गहरा हरा कालर होगा गहरा हरा ठीक हर दो होंगे एक ऐसा होगा और एक ऐसा होगा गहरा हरा करने ना उसमार का पाइम लाना उससे करनी है इसके आउट लाइन साइट करनी है यह यह आउट लाइन करेंगे यह साइज साइट करेंगे ठीक है बटा यह सारी अट लाइन करने के बाद उसके बाद आप क्या काम करेंगे बुरस को धुलेंगे फिर से दो आपके पास कपाले पानी होंगे इसमें आप धुलेंगे इसमें धुल लेंगे उसके काम करना है आपको फिर से रुमाल से मोशनाय साफ करके है ना करकी बार धुलना है बुरस को जब किलीन हो जाए बिल्कुर बुरस उसके करना है आपको गहरे कलर का गहरे कलर का ये लेना है आपको गुलाबी कलर ठीक है यह लाल कलर और इसकी भी outline कर देनी है तो इस तरीके से बेटा आप बना सकते हैं एक एक आले खन ओके तो धान रहे जो हम background करते हैं पीछे का color करते हैं यह पहले करते हैं और हम background में ऐसा color लेते हैं जैसे पीला कलर ले लो ठीक है देखते हैं और हाँ इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रशन बॉक्स दो दूंगा ठीक है और इसकी भी लिंक देखरा को सॉल्ब कर चुके हैं खंड का में दो चीजे आती है पहला आता है प्राकृतिक द्रश है ना अत्वा प्राकृतिक द्रश आपको नहीं कर मिल रहा है तो आप आलेखन कर लें है ना आलेखन में आपको तार चुका हूं कमल का फूल आगा आपका 100% यही आना है कमल का फूल या गुलाब का फूल ठीक है तो बटा कमल का फूल 100% है लिखके रखलो अब खंड घृ खंड खंड खा नहीं करना नहीं करनी है क्रोगो से पिता आप नहीं करना है ह्यां गर मैंसे अब को में और इनमेंसे आम पत्ता 100% चाहिए और कुछ भी आसकता है बिटा आम पत्ते साहिए ऐसे बनाना है आपको ठीक है पेंसिल सायट करना है इसका भी मैं दिस्कोसम परक्स जदूंगा यह अपि बनाना है तो बीडियो अच्छ लगा तो बाइट बाइट उसे लिए लाइक चैनल